नमस्कार मैं हूँ प्रशांत भार्दवाज और आप देख रहे हैं न्यूस्रूम पोस्ट मीडिया सेक्टर के दिगज रूपर्ट मडोक ने फॉक्स कॉर्प और न्यूस कॉर्प के चेर्मेन पद से अपना स्तीफा देने का एलान कर दिया इस बाबत उन्होंने अपने स्टाफ मेंबर्स को भी एक मेमो भेजा है मडोक ने कहा कि अलग-अलग भूमिकाए निभाने का ये उनके लिए सही समय है चेर्मेन पद से स्तीफा देने के बाद वो दोनों कमपनियों को परामर्श और सलह देना जारी रखेंगे रूपर्ट मडोक 92 साल के है और हाली में उन्होंने पांचमी शादी करने का एलान भी किया था रूपर्ट मडोक करीब 70 साल से मीडिया सेक्टर में एक्टिव है उन्होंने करीब 50 साल पहले दसन को एक टेबलोईड के रूप में लॉंच किया था उन्होंने UK में लाइफ फुटबॉल देखने के तरीके में रेवोल्यूशन वो लेकर आये थे रूपर्ट के बाद उनके 52 साल के बेटे लैशलेन मडोक न्यूस कॉर्प के एक मात्र अध्यक्ष बनेंगे इसके अलावा वो फॉक्स कॉर्परेशन के कारेकारी अध्यक्ष और मुख्य कारेकारी अधिकारी भी बने रहें रूपर्ट मडोक ने कहा कि मेरे पास टेलेंटेड और डेडिकेटेड टीम है अब समय आ गया है कि मैं कुछ अलग रोल अपना हूँ अब लैश लेन जो एक भावुक और सिधान्तवादी लीडर है वो दौनों कमपनियों के एक मात्र अध्यक्ष बनेंगे मेरी कमपनियों की स्थिती मेरी ही तरह मजबूत है मैं अपनी पूरी प्रोफेशनल लाइफ में रोजाना न्यूस और आइडियाज के साथ व्यस्त रहा हूँ लेकिन ये बदलने वाला नहीं मडोक ने कहा कि मेरे पिता बोलने की आजादी में विश्वास करते थे और लेशलेन इस उद्देशे के लिए पूरी तरह से प्रतिबद है नौकर शाही उन लोगों को चुप कराने की कोशिश कर रही है जो उनकी उत्पत्ती और उद्देशे पर सवाल उठाई में मडोक का कहना था कि हमारी कमपनी एक समुदाय की तरह है और मैं इसका सक्रिय सदस्य हो निउस्पेपर्स और वेबसाइटों और किताबों को पढ़ूंगा और विचारों, सुझावों और सलाहों के साथ आप तक जरूर पहुचोंगा इससे पहले रूपर्ट मडोक उस वक्त भी सुरुखियों में आये थे तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलाल इतना ही आपको रूपर्ट मडोक से जुड़ी यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर करें फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए तीच अ इजागत नमस्कार